हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आपका स्वागत है Sarkari Job News में। और ये है Weekly Current Affairs. पिछले एक सप्ताह के जितने भी कंटेंट हैं आपके एग्जामिनेशन के लिए करंट अफेयर्स के, उन सबको संक्षेप में बताऊंगा। तो ये 2nd week May 2024 का ये कंटेंट है और हम लोग अलग-अलग टॉपिक वाइज ये Weekly Current Affairs में हम लोग देते हैं, आपको बताते हैं एमसीक्यू के ज़रिए, थोड़ा सा डिटेल भी बताएंगे आपको। तो शुरू करते हैं और ये है टॉप 10 स्टूडेंट जिन लोगों ने बेहतरीन स्थान प्राप्त किया पिछले सप्ताह का जो टेस्ट था, यानी फर्स्ट वीक का जो करंट अफेयर्स टेस्ट था, उसमें हर सप्ताह Sarkari Job News के ऐप पर टेस्ट होता है और जो टॉप 10 आते हैं उन सबके नाम मैं बताता हूँ। तो देख लेते हैं। नंबर 1 स्थान है चंदन कुमार का, सेकंड सुधीर कुमार, तीसरा स्थान है काजल कुमारी, चौथा स्थान है ज्योति सिंह का, पांचवा पुंटुन कुमार, छठा स्थान है सन्या श्रीवास्तव, सातवां स्थान है दरक्षा, ये नाम लिखा हुआ था वहाँ, ठीक है। आठवां स्थान है नीतू सिंह का, नौवां अनु कुमारी और टेंथ स्थान है एनपी सिंह का। ओके, तो ये टॉप 10 स्टूडेंट हैं, आप सभी को बधाई हो। और जो टॉप 10 में नहीं आ पाए हैं वो कोशिश कीजिए कि अगला जो टेस्ट है, यानी आज अभी टेस्ट अवेलेबल हो चुका है Sarkari Job News के ऐप पर 2nd week का, मई का, तो आप जाइए और देखिए, टेस्ट कीजिए। और यहाँ पर पूरा टाइम वगैरह भी दिया हुआ है, कितने, किसने कितने समय में कितने क्वेश्चन किए, कितने मार्क्स मिले, ये सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। तो चलिए आप सबसे पहले राजनीति के अंदर जो फैसले और चुनाव वगैरह इन सब से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो देखते हैं। क्वेश्चन होगा, दुनिया के सबसे बड़े चुनाव यानी अभी लोकसभा चुनाव जो 2024 का है भारत का, उसको देखने के लिए कितने देशों के चुनाव प्रबंधन निकायों से 75 प्रतिनिधि भारत आए हैं? आंसर होगा इसका 23। दुनिया के 23 देशों से यहाँ पर ये चुनाव को देखने आए हैं। भारत में जो निर्वाचन चल रहा है, काम का चल रहा है, चुनाव का, चुनाव की जो प्रक्रिया चल रही है उन सबको, मतलब वहाँ वहाँ के चुनाव आयोगों के वो प्रतिनिधि हैं, ठीक है। और इनमें international foundation for electoral system जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है तमाम चुनाव आयोगों का मिला जुला, तो उसके सदस्य भी हैं और कई सारे देशों के हैं, मतलब 23 देशों के हैं, उसकी लिस्ट भी यहाँ पर देख रहे हैं आप। Bhutan, Mongolia, Australia, Madagascar, Fiji, Kyrgyzstan, रूस, मोल्दोवा, ट्यूनीशिया, जिम्बाब्वे, बांग्लादेश, कजाकिस्तान, मतलब बहुत सारे देश हैं, 23, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की कार्यकारी कमेटी में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित की हैं? आंसर का 33%। सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेश जारी किया और कहा कि महिला सशक्तिकरण के नज़रिए से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ये फैसला है। ये आदेश जस्टिस सूर्यकांत और के वी विश्वनाथ उनकी खंडपीठ ने यानी बेंच ने ये सुनाया है। इसमें ये हुआ कि उसके तमाम जो अलग-अलग कमेटियां हैं ना, उसमें 33% महिलाएं ही होंगी अलग-अलग कमेटियों में, ठीक है। अध्यक्ष, सचिव इन सब में नहीं, जो उसकी जो सब कमेटी होती है, कार्यकारी कमेटी होती है उसमें।
अब स्पोर्ट्स से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेंगे। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का मेजबान देश किसे बनाया गया है? आंसर होगा बांग्लादेश। ठीक है, तो 2024 का टी ट्वेंटी ये आयोजन होना है अक्टूबर में, अक्टूबर 2024 में 3 से 20 अक्टूबर को, और पड़ोसी देश बांग्लादेश में ये आयोजन किया जाएगा। ये दूसरी बार है, यानी 2014 में इससे पहले, उसके बाद दूसरी बार है जब बांग्लादेश को इस टूर्नामेंट की मेज़बानी मिली है। ओके, तो एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था, उसमें भारतीय कप्तान हरमनप्रीत कौर जो आप देख रहे हैं, और वहाँ की यानी बांग्लादेश की जो प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, वो भी आ रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने बी डब्ल्यू एफ थॉमस और उबेर कप महिला और पुरुष दोनों वर्ग में खिताब जीत लिया है? आंसर होगा चाइना। तो चाइना के मतलब दोनों ही खिताब को जीत लिया चीन की टीम ने। ओके, तो चीन ने ये जीता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, फिडे कैंडिडेट्स टूर्नामेंट 2024 के सबसे युवा विजेता कौन बने जो भारतीय हैं? आंसर होगा डी गुकेश। मात्र 17 साल की उम्र में इन्होंने यह खिताब जीत लिया है। पूरा नाम है डोम्मा राजू गुकेश। ठीक है, भारतीय शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं, तो उन्होंने यह खिताब जीता है। टोरंटो यानी कनाडा में ये आयोजन हुआ था। और हाँ, आप में से कई लोग ये जानना चाह रहे होंगे कि Weekly Current Affairs का PDF कहाँ मिलेगा, तो जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है करंट अफेयर्स का, वो लोग ऐप पर जाएं और डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब अवार्ड से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेंगे। अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन होगा, ग्रीन ऑस्कर के नाम से चर्चित व्हिटली गोल्ड अवार्ड किस भारतीय को दूसरी बार मिला है? आंसर का इसका पूर्णिमा देवी बर्मन। क्या है? पूर्णिमा देवी बर्मन, इनको ये अवार्ड मिला है। असम की वन्यजीव जीव विज्ञानी है, यानी वाइल्ड लाइफ बायोलॉजिस्ट हैं, और इनको इससे पहले भी मिला था। कब? 2017 में ये अवार्ड मिला था। ठीक है, व्हिटली गोल्ड अवार्ड इनको ग्रीन ऑस्कर के नाम से काफ़ी जाना जाता है। और ये अवार्ड कौन देता है? तो लंदन स्थित चैरिटी है, एक ऑर्गेनाइजेशन है व्हिटली फंड फॉर नेचर, इसके द्वारा दिया जाता है। और उसकी जो हेड है, मुखिया है, वो है ब्रिटेन के जो किंग है चार्ल्स तृतीय, उनकी बहन है। तो यहाँ पर सवाल होगा कि आखिर क्यों ये अवार्ड मिला है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, ये एक पक्षी का एक, एक तरह से मुखौटा लगा लिया गया है सिर पे, ये डिज़ाइन करके। ये पक्षी कौन है? ये है ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉर्क। ठीक है, तो और उसको स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? हरगिला कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हरगिला, जो एक सारस की प्रजाति है, काफ़ी ऊंचा होता है और उसकी आबादी कम हो रही थी, उसी के लिए इन्होंने काम किया था पूर्णिमा देवी बर्मन ने, तो इसलिए अवार्ड मिला है महत्वपूर्ण। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। पब्लिक सर्विस कैटेगरी में पुलित्जर पुरस्कार 2024 के विजेता का नाम बताएं। आंसर होगा प्रो पब्लिका। क्या है? प्रो पब्लिका। ये खोजी पत्रकारिता के लिए यानी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के लिए एक बना हुआ संगठन है जो कि न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। ठीक है, तो उसके इन तमाम पत्रकारों के लिए, मतलब इन तमाम पत्रकारों ने जो काम किया उसके लिए ये प्रो पब्लिका को ये अवार्ड दिया गया है। कौन-कौन है? Joshua Kaplan, Justice Elliott, Brett Murphy, Alex Mierjeski और कस्टन बर्ग। ठीक है, तो ये है मुद्दा पूरा। आ, आगे बढ़ते हैं और अब तमाम जो पुलित्जर पुरस्कार हैं उन सब की पूरी लिस्ट देख लेते हैं हम लोग। ठीक है, तो एक तो सार्वजनिक सेवा यानी पब्लिक सर्विस में प्रो पब्लिका है, दूसरा खोजी रिपोर्टिंग में हन्ना ड्रे ड्रेयर, ये न्यूयॉर्क टाइम्स के जर्नलिस्ट हैं। इंटरनेशनल रिपोर्टिंग में न्यूयॉर्क टाइम्स के कर्मचारियों को मिला है, तमाम पत्रकारों को। संवादकीय लेखन में, एडिटोरियल राइटिंग में डेविड ई हॉफमैन, ये वाशिंगटन पोस्ट में के लिए जिन्होंने लिखा था उसके लिए। ब्रेकिंग न्यूज़ फोटोग्राफी उसके लिए रॉयटर्स के जो फोटोग्राफी स्टाफ है, टीम है, उसको मिला है। फीचर फोटोग्राफी ये एसोसिएटेड प्रेस यानी एपी के की जो फोटोग्राफी टीम है उसको मिला है। ऑडियो रिपोर्टिंग के लिए इनविजिबल इंस्टीट्यूट उसके कर्मचारियों और यूएसजी ऑडियो उन सबको ये अवार्ड मिला है। आ, ये तो मुख्य रूप से सीधे सीधे जर्नलिज्म से रिलेटेड है और इसके अलावा भी अवार्ड दिया जाता है जैसे पुस्तक, नाटक और संगीत के क्षेत्र में, तो उनका लिस्ट यहाँ पर मैं दे दे रहा हूँ। जो मूलतः पूछा जाता है ना एग्जामिनेशन में, वो जो जर्नलिज्म से रिलेटेड है ना उन सबसे पूछा जाता है। फिर भी मैंने ये बाकी पूरी लिस्ट यहाँ दे दी है और PDF में भी मैंने पूरा दे दिया है। ठीक है, पुलित्जर पुरस्कार ये पत्रकारिता के क्षेत्र का सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब निधन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेंगे। क्वेश्चन होगा फ्रैंक शुल्ट्ज, उनका निधन हो गया 3 मई 2024 को, तो किस अमेरिकी विमानन कंपनी के पूर्व सीईओ थे? काफ़ी चर्चित सीईओ रहे हैं। आंसर को बोइंग, बोइंग कंपनी के वो सीईओ थे, रह चुके थे उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ छियानवे के बीच में बोइंग कंपनी के। बोइंग जो है वो अमेरिकी विमानन कंपनी है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, किस देश के मशहूर अभिनेता बर्नार्ड हिल का निधन हो गया 5 मई 2024 को? आंसर को ब्रिटेन, ब्रिटेन के थे और 79 ईयर के थे। और उन्होंने फिल्म टाइटैनिक, इसके अलावा लॉर्ड ऑफ रिंग्स, उन सब में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और इन दोनों फिल्मों ने उस वक्त 11-11 ऑस्कर जीते थे। अब एनवायरनमेंट से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेंगे और पसंद आ रहा हो तो लाइक बटन दबा दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों को।
क्वेश्चन होगा, दुनिया का सबसे गहरा ब्लू होल, ब्लू होल क्या कहेंगे? समुद्र की तलहटी में पाई जाने वाली खड़ी गुफाएं, ठीक है, वो कहाँ पर ढूंढा गया है? आंसर का चेतुमल खाड़ी, ये कहाँ पर है? ये मैक्सिको में है, ठीक है, मैक्सिको में, चेतुमल खाड़ी मैक्सिको में। चलिए आगे बढ़ते हैं और इससे रिलेटेड क्वेश्चन है अगला, सेम क्वेश्चन होगा, दुनिया के सबसे गहरे ब्लू होल यानी समुद्र की तलहटी में पाई जाने वाली जो खड़ी गुफाएं होती हैं उसका नाम बताएं जो मैक्सिको के चेतुमल खाड़ी में स्थित है। अब यहाँ पर सवाल है नाम का। आंसर का तामजा ब्लू होल, क्या कहेंगे? तामजा ब्लू होल, ये दुनिया का सबसे गहरा ब्लू होल कहा गया है। इससे पहले माना जाता था कि दक्षिण चीन सागर में वहाँ पर जो ड्रैगन होल है वो सबसे गहरा है, लेकिन ये पता चला कि नहीं, तामजा ब्लू होल जो है ना वो सबसे गहराई पर है, ठीक है। ब्लू होल क्या कहते हैं? ब्लू होल जो होता है एकदम सिंक जैसा होता है, मतलब एकदम सीधी खड़ी गहराई होती है, उसको कहते हैं ब्लू होल। और ये बनता कैसे है? आ, ये कार्बोनेट चट्टानों के टूटने से बनता है और इसमें पानी भर जाता है, फिर अचानक काफ़ी गहराई हो जाती है। तो इसको मैप के ज़रिए भी समझ लेते हैं कहाँ पर है ये चितुमल की खाड़ी, मैक्सिको कहाँ पर है। ओके, तो ये रहा अपना प्यारा भारत। और अब चलते हैं कहाँ पर, उत्तर अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है वहाँ पर, उत्तरी अमेरिका या नॉर्थ अमेरिका। तो ये है नॉर्थ अमेरिका और इधर है कहाँ, साउथ अमेरिका। तो इसी में इस जगह पर देख रहे हैं ये मैक्सिको, इधर अमेरिका हो गया, इधर ग्वाटेमाला हो गया। ओके, मैक्सिको, उसकी राजधानी क्या है? मैक्सिको सिटी है। राष्ट्रपति यहाँ के एंड्रेस मैनुअल लोपेज अब्राडोर नाम है उनका। जनसंख्या करीब करीब तेरह करोड़ है, ठीक है। और इस तरफ तो गल्फ ऑफ मैक्सिको है, इधर आ, हो गया आपका नॉर्थ पैसिफिक ओशन, और ये चितमल की जो खाड़ी है ना वो यहीं पर है, इस जगह पर। और यहीं पर ये जो ब्लू होल है, सबसे तामजा ब्लू होल जो सबसे गहरी है वो मिली है। तो यहाँ पर सवाल होगा कि ब्लू होल कितना गहरा है। देखिए अभी तक पूरी गहराई का पता नहीं चला है, लेकिन जो शुरुआती जो गणना है ना, कैलकुलेशन है, उसके मुताबिक ये 1380 फीट यानी 420 मीटर गहरा ये बताया जा रहा है। ओके, क्लियर होगी बात। तलहटी में जो सिंक होल होता है उसको कहेंगे हम ब्लू होल। तो यहाँ मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी दे दिए हैं कि ब्लू होल जो है होता क्या है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। अच्छा, आप ये मत कंफ्यूज हो जाना कि सबसे गहरा तो मरियाना ट्रंच है जो सबसे गहराई पर स्थित है, लेकिन वो समुद्र की तलहटी है, ठीक है। यहाँ क्या बात हो रही है, तलहटी में सिंक हो जाना, होल हो जाना, वो बात हो रही है। तो दोनों में फ़र्क है, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है।
आगे बढ़ते हैं और योजना से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेंगे। क्वेश्चन होगा, किस पूर्वोत्तर राज्य यानी नॉर्थ ईस्ट स्टेट ने स्कूल ऑन व्हील्स सुविधा शुरू की है? आंसर होगा मणिपुर। मणिपुर की राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके, उन्होंने 5 मई को इस सुविधा को शुरू किया है। उद्देश्य ये है कि वहाँ जो शिविरों में रह रहे हैं बच्चे उनको एजुकेशन मिल सके। और दरअसल हुआ ये है कि आपको पता ही है कि मणिपुर में बहुत ज़्यादा हिंसा थी, पूरा जो राज्य है वो दो हिस्से में एक तरह से बटा हुआ है, दो जनजातियों, एक जाति और एक जनजाति है, उनमें बटा हुआ है। तो उसकी वजह से बहुत सारे बच्चे, हजारों हजारों बच्चे वो शिविरों में रह रहे हैं, राहत शिविरों में रह रहे हैं। तो उनको एजुकेशन वो चले, इसके लिए ये काम किया गया है, स्कूल ऑन व्हील्स। ठीक है, एक बार वहाँ भी चलते हैं, मणिपुर को भी देख लेते हैं मैप के ज़रिए। मणिपुर जो है ना वो यहाँ पर है, ये रेड कलर में जो दिख रहा है ना ये है मणिपुर नॉर्थ ईस्ट में। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे। भारत ने संयुक्त राष्ट्र आतंकवाद निरोध ट्रस्ट फंड यानी CTTF में मई 2024 में कितनी रकम का योगदान दिया, कितना फंड दिया भारत ने? आंसर होगा 5 लाख यूएस डॉलर, लगभग लगभग ये 4.17 करोड़ रुपए होता है। ठीक है, तो भारत की ओर से वहाँ पर दिया गया है ये फंड। भारत की जो अस्थायी प्रतिनिधि हैं संयुक्त राष्ट्र में कौन है? रुचिरा कंबोज। तो उन्होंने 7 मई को ये राशि सौंपी है। जो आतंकवाद को लेकर जो दुनिया की लड़ाई है, यूनाइटेड नेशंस जो काम कर रहा है, उसमें भारत ने ये सहयोग किया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस एक्ट्रेस को यूनिसेफ इंडिया की नई नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? आंसर का इसका करीना कपूर खान। ठीक है, तो इनको नियुक्त किया गया है। 4 मई को यूनिसेफ इंडिया का भारत में 75 ईयर पूरे हो गए, तो उसी के दिन करीना कपूर खान को यूनिसेफ के राष्ट्रीय राजदूत के रूप में वहाँ पर नियुक्ति दी गई है। ठीक है, और 4 युवा एडवोकेट की भी नियुक्ति की गई है एडवोकेसी करने के लिए। एडवोकेट वो वकील वाले नहीं, तो ये 4 भी हैं, इनके नाम ये रहे। गौरांशी शर्मा मध्य प्रदेश के हैं, कार्तिक वर्मा उत्तर प्रदेश के, नाहिद आफरीन असम की और विनिशा उमाशंकर ये तमिलनाडु के हैं। ठीक है, अब विदेश से रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे हम लोग। क्वेश्चन होगा, चीन के बाद भारत के किस दूसरे पड़ोसी देश की जनसंख्या वृद्धि लगातार कम होती जा रही है? आंसर होगा नेपाल। नेपाल की जो है वो कम होती जा रही है और जो ग्रोथ रेट है ना वो 1% से भी नीचे चला गया, मतलब बढ़ोतरी तो हो रही है लेकिन काफ़ी कम हो रही है, 0.92% हो रही है। वहाँ की आबादी 2.91 करोड़ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और हाँ, प्राइम मिनिस्टर कौन है वहाँ के? नेपाल के। नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं प्रचंड।
अगला क्वेश्चन, पनामा के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? आंसर का जोस राउल मोलिनो। क्या नाम है? जोस राउल मोलिनो। और इससे पहले वहाँ के सुरक्षा मंत्री थे। ठीक है, ये रहे। एक बार पनामा भी दिखा देता हूँ मैं मैप के ज़रिए कहाँ पर ये पनामा। तो ये मध्य अमेरिकी देश है। आ, ये तो रहा अपना प्यारा भारत। और अब चलते हैं उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका को देखते हैं। और ये मध्य अमेरिकी देश है पनामा। इधर उत्तरी और इधर दक्षिणी हो गया। अभी कुछ देर पहले हम लोगों ने मैक्सिको देखा था यहाँ पर। और ये है ये पनामा, यहीं पर है पनामा नहर। ठीक है, बहुत ही मशहूर इस जगह पर। आ, इसकी राजधानी क्या है पनामा की? पनामा सिटी। नए राष्ट्रपति जो चुनने चुन लिए गए हैं रोज जोस राउल मोलिनो है। ठीक है, पड़ोसी देश की बात करेंगे तो इधर कोस्टा रिका है और इधर है कोलंबिया। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। अगला क्वेश्चन, व्लादिमीर पुतिन ने राष्ट्रपति के रूप में अपने कौन से वे कार्यकाल के लिए मई 2024 में शपथ ली है? आंसर का पांचवें पांचवीं बार वो राष्ट्रपति बने हैं छः साल के कार्यकाल के लिए। हालांकि चुनाव उन्होंने मार्च में ही जीत लिया था, लेकिन शपथ अभी ली है। राष्ट्रपति वो लगातार हैं पिछले कई बार से, छठी बार वो राष्ट्रपति बने हैं, बीच में प्राइम मिनिस्टर भी बने थे वो। ठीक है, तो उन्होंने सात मई को शपथ ली है छः साल के कार्यकाल के लिए। और रूस की बात करें, रूस की मुद्रा क्या है? रूबल है। प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन, राजधानी है मास्को। और अभी युद्ध चल रहा है किस देश के साथ? यूक्रेन के साथ युद्ध चल रहा है रूस का। अगला क्वेश्चन लेंगे हम लोग, किस पड़ोसी देश ने सौ रुपए के नोट में भारतीय इलाके लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और काला पानी, कौन कौन से जगह है? लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और काला पानी, इसको शामिल करते हुए अपना नया नक्शा छापने का फैसला किया है। ये गुस्ताखी कर रहा है नेपाल। ठीक है, नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड, तो उन्हीं की अगुवाई में चार मई को एक मीटिंग हुई है और उसी में ये फैसला लिया है नेपाल ने कि सौ रुपये का जो नोट है, इससे पहले ही माउंट एवरेस्ट का यहाँ पर फोटो होता था, तो उसकी जगह अब नेपाल का फोटो छपेगा, मैप छपेगा, और उसमें भारत की ये तीन जगह है उसको नेपाल अपने इलाके में दिखाएगा, लेकिन वो भारत के हिस्से में है, भारत के कब्जे में है, भारत का ही हिस्सा है ये। ठीक है, इससे पहले कुछ साल पहले नेपाल ने अठारह जून 2020 को नेपाल ने अपना संविधान संशोधन किया था, उन सब इलाकों को अपने मैप में दिखाने का जो है प्रस्ताव पारित किया था उस दौरान। ठीक है, लेकिन अब हम लोग देख रहे हैं कि वो रुपए में, नेपाली रुपए में वो मैप छाप रहा है ताकि लोगों को रोज़ रोज़ दिखे कि ये देखो ये मेरा इलाका है लेकिन है इंडिया के कब्जे में। ठीक है, लेकिन एक्चुअल में उल्टी बात है, भारत का इलाका है। अभी तक उस मतलब 2020 से पहले तक उसने कभी भी अपने मैप में नहीं दिखाया था, लेकिन ये है हालात। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा, किस देश ने जिग यानी जेड आई जी नामक नई मुद्रा लॉन्च की है? आंसर होगा जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे ने ये मुद्रा नई लॉन्च की है। वहाँ पर इससे पहले जिम्बाब्वे डॉलर था और भी कई सारी मुद्राएं हैं। पिछले कई सालों में छः मुद्राएं मुद्रा है वो। तो जो जिम्बाब्वे डॉलर था उसकी हालत बहुत ख़राब हो गई थी, डेप्रिसिएशन चल रहा था लगातार, उसका भरोसा लोगों का ख़त्म हो गया था। तो उसके बाद से ये जिग नाम की मुद्रा ये लॉन्च की गई है जिम्बाब्वे के द्वारा। अब जिम्बाब्वे भी देख लेते हैं कहाँ पर है। ये रहा अपना प्यारा भारत। जिम्बाब्वे कहाँ है? वो है अफ्रीका में। अफ्रीका में कहाँ पर? ये रहा, ये लैंड लॉक्ड कंट्री है, चारों तरफ से जमीन जमीनी सीमा से घिरा हुआ है। राजधानी हरारे है। प्राइम मिनिस्टर है यहाँ के मॉर्गन स्वान गिरई, ठीक है, मॉर्गन स्वान गिरई। वहाँ पर भाषा बोली जाती है अंग्रेजी, शोना और देबेल। जनसंख्या करीब 1.63 करोड़ के आसपास है। अब आगे बढ़ते हैं और दिवस से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दिवस से रिलेटेड विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 8 मई को। और इस बार की थीम क्या है? थीम है मैं खुशी के साथ देता हूं और जो खुशी मैं देता हूं वह एक इनाम है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 8 मई को। और थीम क्या है इस बार की? थीम है जीवन को सशक्त बनाना, प्रगति को अपनाना, सभी के लिए न्यायसंगत और सुलभ थैलेसीमिया उपचार। तो ये है इस बार की थीम। आगे बढ़ते हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर की जयंती कब मनाई जाती है? आंसर होगा 7 मई को। तो 7 मई 1861 को रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म हुआ था। और भारत का जो राष्ट्रगान है जनगण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रगान उमार सोनार बांग्ला, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही लिखा था। अगला क्वेश्चन, बी आर ओ यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, उसका स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 7 मई को। अगला क्वेश्चन, विश्व गधा दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 8 मई को। दुनिया भर में ये दिवस मनाया जाता है जो इंसानों के लिए एक साथी साबित रहा है। हास्य की बात हो सकती है हम लोगों के लिए। इस दिवस की शुरुआत हुई थी 2018 में। अगला क्वेश्चन, विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा मई के पहले मंगलवार को और 2024 में ये 7 मई को था। ठीक है, और इस बार की थीम क्या है? थीम है अस्थमा शिक्षा सशक्त। अस्थमा शिक्षा सशक्त, ये थी थीम इस बार की। अगला क्वेश्चन, विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 5 मई को। ये यूनेस्को ने 2019 में ये घोषित किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड एथलेटिक्स डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 7 मई को मनाया जाता है। उन्नीस सौ अंठानवे में इसकी शुरुआत हुई थी एथलेटिक्स डे मनाए जाने की।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयला खनिक दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा इसका 4 मई को। जो कोयला खदानों में जो लोग काम करते हैं आ, उसको सम्मान देने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय दाई दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ कब सेलिब्रेट किया जाता है? आंसर होगा 5 मई को। और इस बार की थीम क्या है? थीम है दाइयाँ एक महत्वपूर्ण जलवायु समाधान। ये है इस बार की थीम। अगला क्वेश्चन, विश्व हाथ सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 5 मई को मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या है? हाथ की स्वच्छता की शक्ति, हाथ की स्वच्छता की शक्ति, पावर ऑफ हैंड हाइजीन। तो दोस्तों ये था weekly Current Affairs और डेली करंट अफेयर्स भी देखिए Monday to Saturday Sarkari Job News पर। Okay, bye.